नमस्कार, एक मुलाकात कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ मोहिता कोठियाल मनादुली। जैसे कि आप जानते हैं कि एक मुलाकात कार्यक्रम में हम उन विभूतियों को आपसे रूबरू कराते हैं जिन्होंने समाज के लिए कुछ बेहतर कार्य किया है और आज जो युवा पीढ़ी के लिए भी प्रेरणा स्रोत बन गए हैं। इसी कड़ी में आज हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, वो एक ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने चंबा के छोटे से गाँव से निकलकर ना सिर्फ वो मुकाम हासिल किया बल्कि आज वो देश के कोने-कोने में पहचाने भी जाते हैं। अक्सर कहा जाता है कि गाँव से निकलना और वहाँ से बेहतर शिक्षा लेना और उसके बाद एक बेहतर इंसान बनना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन हमारे जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं उन्होंने ना सिर्फ एक बेहतर शिक्षा ली बल्कि एक बेहतर वैज्ञानिक भी बने। तो बिल्कुल हमारे साथ जो आज मौजूद है, मैं आपको उनसे ताल्लुक़ करा दूं। हमारे साथ हमारे मेहमान जो मौजूद हैं वो हैं यशपाल सिंह पुंडीर जी, जो एक वरिष्ठ वैज्ञानिक है। सर, बहुत बहुत स्वागत आपका। तो बिल्कुल चलिए कार्यक्रम की शुरुआत यहाँ पे करते हैं। सर, अक्सर कहा जाता है कि गांव में बेहतर शिक्षा नहीं होती, बेहतर सुविधाएं नहीं होती, बावजूद आपने उन सब चीज़ों को दरकिनार करके आप एक बेहतर इंसान बने, एक वरिष्ठ वैज्ञानिक बने। तो सबसे पहले मैं यही चाहूँगी कि दर्शकों को पता चले कि आपका ज़िंदगी कैसी रही, किन कठिनाइयों से निकल के आप आए हैं।
मैं इसमें ये बताना चाहूँगा कि पहाड़ों की जैसे जीवन तो कठिन है ही और हमने उस पहाड़ों से ही निकलकर, अब आप ये कह सकते हैं दर्जा एक से लेकर दर्जा बारह तक हमने पहाड़ों से ही पढ़े, शिक्षा ग्रहण की है।
जी, शिक्षा ग्रहण की है। जी।
और मैं तो आपको ताज्जुब होगा मैं ये बताते हुए कि मैंने अपना इंटरमीडिएट जब किया उस समय मेरे गांव में भी लाइट तक नहीं थी।
जी।
तो उस समय लालटेन, तब ये जो हमें एग्ज़ाम के लिए प्रवेश पत्र दिए जाते थे उसमें एक या दो लीटर पेट्रोल स्पेशल मिलता था उन दिनों।
जी। जी।
और सुबह जब पढ़ते पढ़ते क्या होता है, क्या होता है हो जाता था, आँख कान काले पड़ जाते थे।
जी।
लेकिन उन्हीं उसमें क्योंकि चाल चलन ऐसे ही था और परिस्थितियाँ ऐसी थी, तो हमने उसी उसमें जो कुछ जो ढाल लिया और जो बनना मतलब इंटरमीडिएट करके फिर हम देहरादून में बीएससी एमएससी करने आए।
जी। अपने आप को ढाल लिया, जी।
और देहरादून के रंग ढंग में, शहर में मतलब ढालना शुरू शुरू में तो बड़ा अजीब सा लगा और हमने कोशिश की कि फिर अपने पहाड़ों की तरफ चला जाए, लेकिन समय की मांग और क्योंकि आगे पढ़ना था, एक जुनून था पढ़ने का, तो एमएससी डीवीएस कॉलेज देहरादून से उन्नीस सौ इक्यासी में करने के बाद हम आईआईटी दिल्ली चले गए एम टेक एम टेक करने के लिए, अप्लाइड ऑप्टिक्स में, अनुप्रयुक्त प्रकाशिकी में।
जी। जी। जी।
उसके बाद वहाँ से करने के बाद फिर मन तो पहाड़ों में रमता था, तो हम उसमें किस्मत से हमें गढ़वाल विश्वविद्यालय का जो टिहरी कैंपस था वहाँ पे अपॉइंटमेंट मिल गया, तो मैंने एक साल वहाँ पे लगभग
सर आपको यहाँ पर रोकना चाहूँगी, किस्मत कहेंगे या उसे अपनी मेहनत कहेंगे? कितनी मेहनत आपने की थी, आप किस्मत कह रहे हैं उसे?
उस समय तो, इस समय तो मैं किस्मत ही कहूँगा, क्योंकि मैंने सोचा भी था मैं कभी ए, कुछ दिन के लिए टीचर ही बनूँगा।
जी। जी।
क्योंकि इस विषय में आपको एक छोटी सी बात बताना चाहूँगा, जब मैंने एमएससी किया था तो मुझे राजकीय इंटर कॉलेज छाम, जो टिहरी डिस्ट्रिक्ट पड़ता था, आज वो कॉलेज कॉलेज तो शिफ्ट हो गया, लेकिन वो जो जगह थी वहाँ पे वो डूब गया है।
जी। जी बिल्कुल। जी।
तो तब तक मेरा सिलेक्शन एम टेक के लिए हो गया था, तो मैं उसको ज्वाइन नहीं कर पाया, ज्वाइन नहीं किया। और ये था कि अगर मैं वहाँ चला जाता हो सकता कि मैं पहाड़ों में ही
बस जी।
अध्यापक बन के रह जाता। तो और उस समय फिर एम टेक करने का वो जुनून था, थोड़ा दुर्भाग्य था मेरा कि एक मेरा छोटा सा एक्सीडेंट हो गया था दिल्ली में, तो फिर उसके बाद एम टेक करने के बाद मैं जब तक मेरा सिलेक्शन यूपीएससी के थ्रू इंडियन ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज़ के लिए हो गया था, किंतु उसमें फॉर्मेलिटीज़ बहुत होती हैं, जैसे मेडिकल है, पुलिस वेरिफिकेशन है, कई चीज़ें होती हैं।
जी। जी।
इस बीच में मेरे को एक ऑफ़र मिला गढ़वाल विश्वविद्यालय टिहरी कैंपस से, और मैं वहाँ फिजिक्स पढ़ाने चला गया।
जी।
लगभग एक साल दस महीने, एक साल मैंने वहाँ पे फिजिक्स पढ़ाई।
जी।
और वो पीरियड मेरा एक तो नए नए बच्चों से रूबरू होना, उनके उनके बारे में विचारों का हाँ समझ पाए।
जी। विचारों को आप समझ पाए। जी बिल्कुल।
लेकिन इस विचार में एक चीज़ का कहना चाहूँगा कि वो बच्चे हमारे, उनको ढालने की ज़रूरत है, क्योंकि बच्चे बिल्कुल नवजात जैसे होते हैं, उनको जिस ढंग से ढालेंगे उसी ढंग से वो बनेंगे।
जी बिल्कुल।
जैसे आज के परिप्रेक्ष्य में क्या है कि हर कोई इंटर करने के बाद बी टेक, एम टेक
बीटेक, एमटेक और एमबीए करना चाहता है। बिल्कुल सर, हमें कह सकते हैं कि हमें पता ही नहीं है कि हमें किस क्षेत्र में जाना है। एक जो रूटीन चलता आ रहा है कि हमें ये पता है कि बीटेक करना है, एमटेक करना है या फिर एमबीए करना है। हम एक रूटीन लाइफ को जी रहे हैं, एक रूटीन जो स्कोप है हमारे सामने।
रूटीन। हम विज्ञान की तरफ बहुत कम जा रहे हैं आज की डेट में।
जी।
मैं देखता हूँ कि मेरे गांव में ही मेरे बाद वाले बहुत कम हैं जो जिन्होंने बीएससी किया हो या बीटेक तो होंगे बहुत, बीटेक तो मेरे ख्याल से हर घर में है आज की आज की डेट में।
जी।
और कभी मेरे मेरे गांव का मतलब मुझे गर्व गर्व होता कहते हुए कि हमारे गांव में हर घर से एक एक फौजी निकलता था।
जी।
और ये मेरे पिताश्री भी आर्मी में थे, और सन सतहत्तर में जब मैंने इंटरमीडिएट किया था तब वो रिटायर हो गए थे।
जी।
और उसके बाद गांव में ही हैं वो। और तो मैंने तो था, क्योंकि मेरा उस समय बीच में सिलेक्शन इसमें पॉलिटेक्निक नरेंद्र नगर में ही हो गया था, किंतु मेरे को फिजिक्स पढ़ना था तो इसलिए मैं बीएससी करने देहरादून चला आया।
सर आपके अंदर पढ़ाई को लेके बहुत जागरूकता थी, बहुत उत्सुकता आपके अंदर, जैसे आप कह ही रहे हैं, आपकी बातों से हमें यहाँ पे लग रहा है। लेकिन आज के नौजवानों को देखा जाए तो फिजिक्स, जैसे आप बात कर रहे हैं कि फिजिक्स को लेके उत्सुकता थी, आज का नौजवान तो भागता है इन चीज़ों से।
इसमें मैं एक छोटी सी घटना याद दिलाऊंगा आपको।
जी।
जब मेरे फा मेरे पिताश्री आर्मी में थे तो सन इकहत्तर में हम झांसी में थे उस समय, मैं कक्षा सात में था और उस समय इकहत्तर भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ था तो आर्मी के लिए उनको जाना पड़ा तो हमें उन्होंने घर छोड़ दिया।
जी। जी।
तो उस विद्यालय में, केंद्रीय विद्यालय में पढ़ता था तो मुझे साइंस और मैथ्स से बहुत डर लगता था। मैं सोचता था कि कब इनसे पीछा छूटे।
जी बिल्कुल।
दर्जा सात की बात कर रहा हूँ, कह रहा हूँ मैं। और जब लड़ाई लगी तो बच, बचपना था, एक वो वो थी लड़ाई लग रही तो ठीक है, हम तो कम से ये फिजिक्स और मैथ से तो ये पल्ला छूटा मेरा साइंस और मैथ से।
जी।
किंतु जब चंबा के इंटर कॉलेज में, श्रीदेव सुमन इंटर कॉलेज में दाखिला लिया सातवीं में, तो वहाँ से मुझे एक टीचर ने मुझे चैलेंज किया था उस समय कि तुम तुम मैथ्स तुम्हें नहीं आ सकती है।
जी।
तो ये नहीं आ, नहीं आ सकती। तो मैंने मेहनत की। मेरे चाचा जी भी उस अध्यापक थे माध्यमिक स्कूल गजा गजा में, टिहरी गढ़वाल में। तो वहाँ से एक जुनून सा सवार हुआ तो फिजिक्स और मैथ्स में ही मेरे मैक्सिमम जो है अंक आते थे और वहीं से मेरी शुरुआत हुई फिजिक्स की तरफ बढ़ना बढ़ना।
जी।
तो फिर बीएससी की, बीएससी के बाद और भी कुछ आ रखा, कोई कह रहे, कोई कहता था केमिस्ट्री में कर लो, कोई कभी कुछ कहता, क्यों हमें वैसे गाइड करने वाला कोई नहीं था उस समय।
मतलब सर एक मैं आपको रोकना चाहूँगी, क्या कह सकते हैं कि उस शिक्षक की जो बातें थी वो टर्निंग पॉइंट रही आपके लिए?
वो टर्निंग पॉइंट थी। और उन्होंने बल्कि उन दिनों तो 20 या 25 रुपये, 25 रुपये उन्होंने शर्त लगाई थी कि जो 98 नंबर, 95 से ऊपर नंबर ले आएगा होम एग्जाम में, उसको मैं 25 रुपये इनाम दूंगा।
जी।
25 रुपये उन दिनों, जब मैं तब की बात कर रहा हूँ, सन चौहत्तर की बात। तो समहाउ मतलब, मतलब पूर्व जो पूर्वज है हमारे, उनका आशीर्वाद था, भगवान का आशीर्वाद था कि हमारे 98 आए उसमें।
जी।
और अब वो टीचर जी, अध्यापक जी हमारे थोड़ा सा वो भी आश्चर्यचकित रहे, भाई जिस लड़के को कुछ भी नहीं आता था ये 98 कैसे लाया। उसके बाद काफ़ी देर तक, कुछ दिन तक सोचते रहे, 3-4 महीने तक सोचते रहे। फिर जब स्कूल के बच्चों ने उनको छेड़ना शुरू किया तब जाके उन्होंने इनाम दिया। और हमने चंबा इंटर कॉलेज में जितने भी 25 रुपये उसमें काफ़ी देर होते थे, पूरी क्लास को चाय वाय, चाय बिस्किट वो जो भी होता था उन दिनों, जो गांव में मिलता है।
सर वो पल आपके लिए कैसा था? क्योंकि एक शिक्षक अगर किसी बच्चे को ये कह दे कि आप इस विषय में बेहतर नहीं कर सकते हैं और आपने बेहतर नहीं बहुत बेहतर करके वहाँ पे दिखाया, तो उस वक्त वो पल कैसा था, कैसा सुकून आपको मिला उस वक्त?
उस समय सुकून ये मिला कि हो सकता है कि वो उनकी जैसे कहते हैं हर ठोकर के बाद आप संभलते हैं, तो वो चीज़ मेरे एक ठोकर जैसी थी, तो चैलेंज जैसे लिया हमने और उससे आगे बढ़े हैं।
संभलते हैं। जी। जी।
और मैं तो उनको भी श्रेय दूंगा क्योंकि अगर वो ना कहते तो हो सकता हम भी आज कहीं इंटर कॉलेज में, कहीं उसमें शिक्षक ही रहते।
शिक्षक। जी बिल्कुल। यहाँ पे दर्शकों को आपको बताना बहुत आवश्यक हो जाता है, जिस तरह हमें वैज्ञानिक सर पुंडीर जी बता रहे हैं कि किस तरह एक शिक्षक की एक छोटी सी कही हुई बात ने उनकी ज़िंदगी को बदल दिया और आज वो एक वरिष्ठ वैज्ञानिक के तौर पर हमारे सम्मुख बैठे, तो बहुत आवश्यक हो जाता है कि अगर कोई आपको ये कहे कि आप ये कार्य नहीं कर सकते, आपको दुगने जोश के साथ वो कार्य करना है ताकि आप भी अपनी मेहनत से वो मुकाम हासिल कर सके। सर, जैसे हम बात कर रहे हैं कि आपने विभिन्न पदों पे काम किया, हम शुरुआती अगर हम बात करें शिक्षक के तौर पर आपने कार्य किया, वहाँ आपको युवाओं को समझने का मौका मिला। उसके बाद आपने ऑर्डिनेंस फैक्ट्री देहरादून की हम बात करें, वहाँ पे भी आप कार्यरत रहे हैं। अगर हम ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की यहाँ पे बात करें तो किस तरह के हथियारों को वहाँ पे इस वक्त बनाया जा रहा है?
मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जब हम शुरू में ऑर्डिनेंस फैक्ट्री देहरादून में मेरे को पोस्टिंग मिली थी तो मैं देहरादून में पाँच छः साल पढ़ा हूँ, लेकिन हमें रायपुर के बारे में ज़्यादा ज्ञान नहीं था।
जी।
ज्ञान नहीं था भाई फैक्ट्री कहाँ पे है, तो ढूंढते ढूंढते पहुँच गए।
जी।
अब वहाँ पे शुरू शुरू में तो ज्वाइन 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 करने के बाद हमें बताया गया ये करना है, ये करना है, पहले ये पढ़ लो, ये रूल्स बता दो, ये कर लो। धीरे धीरे जब हम प्रोडक्शन तरफ गए, बेसिकली मैं आपको बताना चाहूँगा कि आयुध निर्माणी बोर्ड में जिसका हेडक्वार्टर कलकत्ता में है, इसकी कर लगभग इकतालीस फैक्ट्रीज हैं, प्लस अदर इंस्टीट्यूट हमारे, जैसे लर्निंग इंस्टीट्यूट है हमारे, कुछ हमारे सेफ्टी कंट्रोलेट हैं पाँच छः हमारे हमारे और रीजनल मार्केटिंग सेंटर्स हैं हमारे।
जी। जी।
तो देहरादून ऑर्डिनेंस फैक्ट्री देहरादून में आके हमें भी ये ज़रूर सुना था कि रायपुर की तरफ कहीं गोला बारूद बनता है, और गोला बारूद वो, वो भी कुछ सच्चाई थी उसमें, क्योंकि वहाँ पे एक नरेंद्र एक्सप्लोसिव होता था लाडपुर के आसपास, तो उसके नाम से फेमस था वो, लेकिन ऑर्डिनेंस फैक्ट्री को हम भी नहीं जानते थे उन दिनों।
जी।
जब गए तो वहाँ उस समय ये टी सेवेंटी टू टैंक का शुरू हुआ था, टी सेवेंटी टू टैंक की साइट्स बनती थी यहाँ पे।
जी।
बेसिकली देहरादून दोनों फैक्ट्रियों में साइट साइटिंग सिस्टम बनता है। साइटिंग सिस्टम मीन्स जैसे आपका बाइनोकुलर्स हुए, गॉगल्स हुए और दूरबीन्स हुई, शुद्ध भाषा में दूरबीन हुई, कुछ एंगुलर इंस्ट्रूमेंट बनते थे जिससे हम एंगुल एंगल सेट करके गन के ऊपर लगा के उस किस रेंज में हमने फायर करना है उसको हम कैलकुलेट एग्जैक्ट कैलकुलेट कर सकते थे।
जी। जी।
तो उस टाइप के इंस्ट्रूमेंट बनते थे। धीरे धीरे टाइम आगे बजे कुछ पेरिस्कोप्स बनते थे टैंक से देखने के लिए, और धीरे धीरे हम नाइट विजन की तरफ गए। वहाँ पे नाइट विजन में जो रात्रि दृष्टिगोचर यंत्र बोलते हैं उनको हम, और उनमें जैसे नाइट विजन गॉगल हमने बनाया था और नाइट विजन बाइनोकुलर्स बने।
जी।
बाद में तो कई साइट्स आई हैं, हर साइट हर चीज़ में night vision, maximum night vision ही चलता है आजकल। और अब धीरे धीरे स्विच ओवर किया जा रहा है थर्मल इमेजिंग की तरफ,
जी।
जिससे तापमान से आप इमेज बना सकते हैं किसी की। तो नाइट विजन में शुरू शुरू में तो हमसे हमें हमें भी समझ नहीं आता कि कैसे बन गया। एक एक बार हम ट्रायल में यहाँ गए, ये जो जहाँ पे आजकल महाराणा प्रताप इंटर वो है स्पोर्ट्स कॉलेज है, वहाँ पे रात को मतलब चांदनी भी नहीं होनी चाहिए, केवल स्टार लाइट में टेस्ट करते थे।
स्पोर्ट्स कॉलेज जी सर। जी।
Star light means ten to the power minus three lux पे टेस्ट करते थे। जैसे अमावस की रात कहते हैं ना, अमावस के रात हमारे पिकुलर रात होती थी, उस दिन हम उसको ढंग से टेस्ट कर सकते थे।
जी।
अगर उस दिन दिख गया तो हमेशा दिखेगा उससे।
जी।
तो शुरू शुरू में तो रॉ हैंड हम भी थे, वर्कर भी थे, पता नहीं था डिजाइन होता है, लेकिन डिजाइन में और एक्चुअल ढालने में अंतर होता है।
जी।
तो कोशिश की हमने वो करने की, धीरे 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 एक बार फेल हुए, दो बार फेल हुए, तीसरी बार हमने उस जोड़ जाड़ के हमने उस साल जनरल मैनेजर हमारे मिस्टर नील रतन बनर्जी थे, उन्होंने कहा कि यार ये भाई ये तो प्रेस्टीज इशू है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री का बनाना है। मैंने कहा सर, मैंने ऐसे ही बोल दिया, मैं सर आप चिंता नहीं कीजिए बन जाएगा।
जी, ये विश्वास था आपको।
हाँ, विश्वास था कि जो मेरे कलीग्स हैं और मैं उन कलीग्स कलीग्स को आज याद करता हूँ कि उन्होंने ही मुझे सिखाया।
जी, कर लेंगे।
और मैं तो एक चीज़ बताऊंगा कि ये इसमें अगर आपके अंदर जुनून है, आपके अंदर मेहनत है, आपके पास सिंसियरिटी है, तो आप कुछ भी वो कर सकते हैं।
जी। जी।
और उनको, और मैंने कभी नहीं सोचा अपने के साथ में एक अधिकारी हूँ, ये मेरे वर्कर हैं, ये मेरे चार्जमैन हैं, क्या हैं, तो मैं उनके साथ बैठ के रात को दस दस बजे तक, ग्यारह बजे तक, बारह बजे तक, दो बजे तक कई बार हम कंटिन्यूस काम करते थे इस पे नाइट विजन पे।
जी।
तो उसी उसी का फल है कि हम आज इस मुकाम पर पहुँचे हैं। और एक दौर ऐसा आया था, आपको याद होगा कि कारगिल वार हुआ था एक बार।
जी, बिल्कुल।
कारगिल वार में क्या था कि गन के ऊपर एक साइट बननी थी, साइट के night vision sight, day sight तो बन गई थी, नाइट विजन साइट बननी थी, क्योंकि आजकल आजकल के अक्सर युद्ध क्या होते हैं, रात में किए जाते हैं।
रात के रात के टाइम, जी।
पहले तो होता सन सन आया, सूरज आया और सूरज डूबा तो युद्ध बंद कर दिया, जैसे महाभारत में इसका वो है।
युद्ध युद्ध जी। जी।
तो उन दिनों कई बार दिल्ली से एनजीओ से इधर से फ़ोन आते थे कि कितनी साइट बन गई हैं, मैं हेलीकॉप्टर कहाँ भेजूँ। हम मैं उनसे ये कहता, मैं सर आप हेलीकॉप्टर में मत भेजिए, मैं साइट को आगरा भेजूंगा, आप आगरा से एयरलिफ्ट करा दीजिए। लेकिन देहरादून में उसमें जगह भी नहीं थी हेलीकॉप्टर उतारने की, मतलब हमारे आसपास ना।
जी।
तो हमने ये कोशिश की कि बस डेली एक या दो गाड़ी, मेरे दो गाड़ी रास्ते में होती थी, मेरी एक गाड़ी रवाना होती थी यहाँ से, तो चौथे दिन दूसरी गाड़ी वापस आती।
जी।
तो उन्होंने डेली जितने बने, दस बने, पंद्रह बने, पचास बने, हम उनको डिस्पैच करते थे। एक कर्नल साहब थे हमारे साथ, कर्नल ममगाई थे, मैं उनको धन्यवाद दूंगा कि वो उन्होंने हमें बहुत सपोर्ट किया उन दिनों।
जी।
रात को बेचारे दो दो बजे तक, तीन तीन बजे तक बैठे हमारे साथ ऑफिस में, और मेरे वर्कर जितने भी थे राउंड the clock काम किया उन्होंने, और उनको मैं रेस्ट ऑफिस में ही देता था। ऑफिस मीन्स सौ फ्लोर पे, भाई आप ठीक है दो घंटे तुम सो जाओ, दो घंटे आप सो जाइए। तो उन दिनों ऑर्डिनेंस फैक्ट्री ने मतलब काफ़ी काम किया था, बेहतर
मतलब बेहतर हम कह सकते हैं कि बहुत बेहतर उस वक्त कार्य किया था, क्योंकि सर जैसे ये कार्य जो होता है ये ग्रुप में ही संभव है।
ग्रुप में ही है,
अगर आप ये कहें कि नहीं हम नहीं कर सकते तो शायद ये मुश्किल हो पाता, और ये आसान इसलिए हो पाया क्योंकि सबने मिलकर एकजुटता के साथ यहाँ पे काम किया।
बिल्कुल।
सर चंबा से आप निकलते हैं, एक शिक्षक बनते हैं, फिर आप ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में आते हैं, उसके बाद आप चेन्नई तक पहुँचते हैं, ये सफ़र कैसा रहा?
इनिशियल में तो शुरुआत में तो मैं ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में ज्वाइन करने इसलिए आया था कि चलो मेरा field M M tech applied optics है और यहाँ पे ही यंत्र बनते हैं तो मैं मुझे मेरी पोस्टिंग इधर उधर होगी नहीं।
जी। जी।
लेकिन धीरे धीरे जब आप मैनेजमेंट में आगे जाते हैं तो ये ट्रांसफ़र हो ही जाते हैं। तो उसके बाद मैं मतलब चलता ही रहा और देहरादून में मैं लगभग शुरुआत में करीब पंद्रह सोलह साल रहा यहाँ पे आयुध निर्माणी देहरादून में।
जी।
उसके बाद मैं चेन्नई गया, दो ढाई साल चेन्नई में रहा इंजन निर्माणी में। उसके बाद फिर मुझे सौभाग्य मिला कि ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक फैक्ट्री यहाँ पे नई फैक्ट्री खुली थी उन दिनों उन्नीस सौ अट्ठासी में, तो उसमें कार्य करने का मौका मिला दो ढाई साल। उसके बाद फिर मैं अपर महाप्रबंधक के रूप में प्रमोट होके तिरुचिरापल्ली चला गया, सुदूर सुदूर उस तमिलनाडु में, जहाँ भाषा की मतलब ज़्यादा दिक्कत होती थी, बात भाषा की, और सामान नहीं मिलता था कई बार।
जी। जी, भाषा का बहुत मुश्किल, जी। जी।
और जब मैं इंजन निर्माण में था शुरू में तो कई बार तो ये होता था कि हमें मिल तो जाता था लेकिन हमें नाम पता नहीं होता उस चीज़ का।
जी, समझा पाना मुश्किल हो पाता था।
अब हाँ समझा, अब मुझे भिंडी खरीदनी सब्जी के लिए तो मुझे भिंडी तो दिख गई तो ठीक है, नहीं दिखी तो फिर मुश्किल था, बहुत बहुत मुश्किल होता था खरीदना में।
तो उस वक्त सर कैसे मैनेज किया फिर?
उस समय मैंने किया, फिर एक मेरी मेड सर्वेंट मिल गई थी, उसको लकीली तमिल भी आती थी, हिंदी भी आती थी, थोड़ा बहुत अंग्रेजी आती थी।
जी।
वो किसी स्कूल में आया थी, उसको रहने की दिक्कत हुई, विडो थी बेचारी, तो मैंने उसका अपना अपना आउट हाउस जो मेरा सर्वेंट क्वार्टर रूम था वहाँ पे, उसमें रखा उसको। वो बेचारी, उसने बड़ा ध्यान रखा, उसी को भेजता था बाज़ार में, तुम जाके ये ले आओ, ये ले आओ, ये ले आओ।
जी।
तो अब कई बार वो फ़ोन पे बोल देती, तमिल में बोल देती तो वो भेज देते, घर में भी भेज देते थे। उसके बाद मैं देहरादून आ गया, तिरुचिरापल्ली, तिरुचिरापल्ली के बाद तिरुचिरापल्ली मेरे साथ एक थोड़ा सा दुर्घटना हो गई थी। दुर्घटना क्या हुआ कि मैं ये पीलिया रोग से हो गया था मुझे, लेकिन एक काम करने का जुनून वहाँ पे काम पे लगे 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 आराम नहीं किया गया और
जी। जी।
अंततोगत्वा मुझे लीवर ट्रांसप्लांट कराना पड़ा।
जी।
लीवर ट्रांसप्लांट मेरी बिटिया ने, मेरी छोटी बिटिया है, पीएचडी देहरादून से कर रही है, उसने अपना लीवर डोनेट किया था कुछ परसेंटेज। ये 1912 की बात है, नवंबर 1912 में।
जी।
तो उसके बाद मैंने, मेरी पोस्टिंग कुछ दिन के लिए दिल्ली हो गई थी हेडक्वार्टर में, और फिर देहरादून में एक साल और रहा। फिर उसके बाद मैं चेन्नई में, आजकल चेन्नई में था, जहाँ बेसिकली मेरा काम ऑडिट करने का है, सेफ्टी नॉर्म्स फॉलो हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, और इन्हीं बातों पे हम फैक्ट्री से ज़्यादा फोकस उन पे।
जी। ज़्यादा फोकस यहाँ पे कर रहे हैं कि जी बिल्कुल, सुरक्षा के लिहाज से।
हाँ,
सर अगर हम आज की वर्तमान परिवेश में हम बात करें तो जो युवा है विज्ञान विषय से भागते हैं, वो विज्ञान को समझना नहीं चाहते, उन्हें लगता है, डर लगता है, उन्हें कठिन लगता है विषय, उस संबंध में क्या कहेंगे?
डर भी आपका कहना सही है कि डर ज़रूर होता है विज्ञान का, लेकिन अगर हर चीज़ से डरते हो हर चीज़ टफ लगेगी, लेकिन आप उसको धैर्य से पढ़िए, ध्यान दीजिए और विज्ञान की तरफ रुचि हो जाएगी, क्योंकि आज के ज़माने में तो हर चीज़ ही विज्ञान पे है।
जी। जी।
जितने भी हम चीज़ देख रहे हैं, आपका मोबाइल उठा लीजिए आप, ये भी विज्ञान की देन है। टीवी है, टेलीविजन टेलीविज़न हो गया, रेडियो हो गया, ये जो चीज़ है सब विज्ञान के उसमें है, सब तकनीकी है।
सब तकनीकी है सर, जो तकनीकी है वो सब विज्ञान है।
आप उनकी तरफ उनकी तरफ जाइए तो आपको लगेगा, कुछ दिन बाद आप लगेगा बहुत बढ़िया है, अच्छा है। किंतु अगर डर बैठ गया तो आप कुछ नहीं कर, जैसे मैंने आपको पहले बताया वो गणित का और इसका साइंस का डर हमें भी लगता था।
जी सर, आपको भी था। सर, पर एक आपका जो वक्त था उस वक्त पेशेंस था, आप कोई चीज़ को बहुत ध्यानपूर्वक करना चाहते थे, लेकिन अब के युवाओं की अगर हम बात करें, पेशेंस बहुत कम है हमारे अंदर।
तो पेशेंस पेशेंस बिल्कुल इस बात में मैं आपके साथ सहमत हूँ कि आज के युवा में थोड़ा सा सहम वो नहीं है, संयम नहीं है। वो हर कोई ऊँची छलांग लगाने के चक्कर चक्कर में पड़ जाता है कि भाई मुझे इमीडिएट कुछ मिल जाए, है ना।
जी सर, बिल्कुल मैं वही कहना चाह रही थी, हम बहुत जल्दी में रहते हैं, हम चाहते हैं हमें जल्दी कुछ भी हासिल हो जाए।
हाँ, जल्दी में
अब अगर आप वैज्ञानिक बनना चाहते हैं, आप विज्ञान को समझना चाहते हैं, तो आपको बहुत पेशेंस चाहिए, संयम चाहिए, आपको उसमें बिल्कुल घुस जाना पड़ेगा।
उसमें घर वालों को भी थोड़ा सा ध्यान देना देना होगा बच्चों पे, ताकि वो उस तरफ मतलब उनको अरुचि करने लगे वो, और रुचि बनेगी तो अपना पड़ेगा बच्चा, जो भी होगा अपना बनेगा। और मैं तो आजकल कभी भी जो भी कहते हैं कि भाई इंटर के बाद क्या करना, तो हम तो यही सलाह देते हैं कि आप ये बीटेक छोड़िए, क्योंकि बीटेक आप देखिए हर कोई काफ़ी काफ़ी लोग मात्रा मिल जाते हैं बीटेक, क्योंकि पहले क्या था देहरादून में कोई ये आपके बीटेक इंस्टीट्यूट नहीं होते थे।
जी। जी।
हमारे समय क्या था, DVS college, DAV college, ladies के लिए एमकेपी हो गया, एक गुरु राम राय वो होता था डिग्री कॉलेज, उसके बाद आप कुछ नहीं था।
जी।
लेकिन आज की डेट में आप देखिए कितने तो मेडिकल इंस्टीट्यूट हैं, कितने ये एम बी ए इंस्टीट्यूट हैं, कितने यहाँ पे वो हैं टेक्निकल इंस्टीट्यूट हैं। तो हर कोई टेक्निकल की तरफ जाना चाहता है। टेक्निकल में अब आज की डेट में देखिए बीटेक करके सब जा रहे हैं गुड़गांव में, फरीदाबाद में, वो नोएडा में, बेंगलोर में, कॉल सेंटर वाला बिजनेस है वो।
जी।
वो तो एक्चुअल टेक वो नहीं हुआ, टेक टेक्निकल नहीं हुआ।
जी।
टेक्निकल होगा आपका, जैसे मैकेनिकल इंजीनियर से कोई करके जाए, किसी बड़ी फैक्ट्री में काम करे तब पता लगेगा, है ना। इलेक्ट्रॉनिक्स में काम करके किसी जैसे मोबाइल कंपनी में, मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में जाए तो तब कुछ आप अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज तो कॉल सेंटर में तो कोई भी काम कर सकता है। थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए, नॉलेज होना चाहिए, थोड़ा इंग्लिश ठीक होनी चाहिए, और बाकी तो है ही।
जी। सर, अगर कोई आपकी राह में आगे बढ़ना चाहता है, आपकी तरह एक वैज्ञानिक बनना चाहता है, तो उस युवा को क्या करना होगा?
उसको ध्यान से पढ़ाई करनी पड़ेगी शुरू शुरू में थोड़ा अपना संयम दिखाना होगा और फ़ील्ड उसको उसको बताना होगा कि विज्ञान भी ऐसा इतना ख़राब सब्जेक्ट नहीं है जो लोगों के हमारे पहाड़ों में कहा जाता है कि बहुत ख़राब है, साइंस नहीं पढ़ना भाई, ये अर्थशास्त्र पढ़ लो, हिस्ट्री पढ़ लो, ये पढ़ लो, इसमें इसमें रट रहा काम हो जाता है। लेकिन विज्ञान में तो आपको नई नई अपॉर्चुनिटी मिलती है, कई चीज़ सीखने को मिलती हैं, कई चीज़ हम आज भी सीख रहे हैं विज्ञान से। शुरू शुरू में तो हमें भी ख़राब लगता था, लेकिन समय की बात है तो थोड़ा हमने अपना संयम दिखाया तो उसका फल हमें प्रतिफल आज मिल रहा है।
जी सर, तो आज के युवाओं को, क्योंकि सर कार्यक्रम हमारा समाप्ति की ओर है, तो आज के युवाओं को आप क्या संदेश देना चाहें, क्या अपील आप उनसे करना चाहें? क्योंकि जैसे हमें बात करें कि रूटीन की जो लाइफ है आपको उससे अलग होना पड़ेगा, रूटीन के जो सब्जेक्ट्स हैं उनसे अलग होगा, आपको विज्ञान की तरफ अपना रुख करना होगा, तो आप जो युवा हैं उनको क्या कहना चाहेंगे?
वो विज्ञान की तरफ, विज्ञान को ध्यान से पढ़ें, विज्ञान को ध्यान से सीखें, शुरुआत से मतलब शॉर्टकट मारने की कोशिश ना करें। और क्या होता है कि हमने ओम्स लॉ पढ़ लिया, आर्किमिडीज सिद्धांत पढ़ लिया, हम सोचते हैं हम बहुत बड़े साइंटिस्ट बन गए, लेकिन वो बेसिक्स से शुरू करें और उसके एथिक्स जो हैं, बेसिक फंडामेंटल्स हैं जो, उनको ध्यान से अगर पढ़ें तो सब कुछ सही हो जाता है।
जी।
शुरू शुरू में जैसे हम इंटरमीडिएट में आते हैं, उसमें मैथ्स हमने सब्जेक्ट लिया था। मैथ्स में पाँच छः किताबें होती थी, ट्रिग्नोमेट्री होती थी, प्लस ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री होती थी, तो उसमें हमें भी बड़ा टू लगता था यार ये कैसे कैसे करेंगे, लेकिन जब उसके जो टेक्निक सीख ली बेसिक, तो हमने सारे निकाल लिए, फिर सर्किल भी निकाल लिया, उससे सिलेंडर भी निकाल लिया, हाइपरबोला भी निकाल लिया, पैराबोला भी निकाल लिया।
जी, बेसिक्स अगर क्लियर है।
बेसिक्स असल में क्या हो आज के डेट में सब एक तो कंप्यूटर हो गए, उसमें तो बना बनाया प्रोग्राम है।
जी।
अब हाइट एंड डिस्टेंस वाले जैसे क्वेश्चन है ट्रिग्नोमेट्री में, किसी इस मीनार की ऊंचाई निकालनी है, लेकिन नहीं निकाल पाते हैं क्योंकि उनके बेसिक ही नहीं पता।
जी। जी सर, बेसिक्स यहाँ पे क्लियर नहीं है।
बेसिक आप बेसिक्स आप सीखिए तो सब कुछ वो है, सब कुछ संभव है।
सब कुछ संभव है। जी बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद इन तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद, thank, धन्यवाद आपका।
तो ये हमारे साथ वरिष्ठ वैज्ञानिक जी यशपाल सिंह पुंडीर जी मौजूद थे, जिन्होंने हमें बहुत ही मुख्य जानकारी आज यहाँ पर दी है विज्ञान के विषय में, क्योंकि बहुत ज़रूरी हो गया कि आजकल के युवा जो हैं, युवा पीढ़ी के अंदर हम ये बात कर रहे थे पेशेंस नहीं है, यही वजह है कि आजकल वो बैठना नहीं चाहते, कुछ समझना नहीं चाहते, इसलिए ज़रूरी हो जाता है कि आप सिर्फ उन्हीं बेसिक्स कोर्सेज की तरफ ना जाएं, विज्ञान को समझें और एक वैज्ञानिक के तौर पर अगर आप कार्य करना चाहते हैं तो आपको बहुत ज़रूरी है कि आपको अपने बेसिक्स क्लियर करने होंगे ताकि आप भी बिल्कुल हमारे वरिष्ठ वैज्ञानिक जी की तरह बन सके। नमस्कार।